कर्मचारी चयन आयोग के लटके रिजल्ट जल्द होंगे घोषित, सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा। सीएम ने 15 अप्रैल के बाद भर्तियाँ शुरू करने का दिया आश्वासन। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि कर्मचारी चयन आयोग के लटके हुए रिजल्ट जल्द निकाले जाएँगे। उन्होंने राज्य सचिवालय में मांगों को लेकर पहुँचे अभ्यर्थियों के साथ बातचीत करते हुए कही। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि जो अभ्यर्थी सरकारी नौकरियों में आयु सीमा को पार कर रहे हैं, उन्हें भी आयु सीमा में राहत दी जाएगी। ये बात सीएम ने कही जब अभ्यर्थियों ने कहा कि अगर समय पर भर्तियों के रिजल्ट नहीं निकाले जाते हैं तो वह सरकारी नौकरियों से वंचित रह जाएँगे, क्योंकि उनकी उम्र ज़्यादा हो रही है। इसके अलावा जो भर्तियाँ रुकी हुई है उन्हें भी सीएम 15 अप्रैल के बाद भरने का आश्वासन दिया। काफ़ी देर के तक मुख्यमंत्री ने अभ्यर्थियों के साथ बातचीत करते हुए कहा, सरकार को युवाओं की चिंता है। इस मौके पर उन्होंने युवाओं की बातों को गौर से सुना। गौरतलब है कि प्रदेश सैकड़ों बेरोजगार छात्रों ने शनिवार को सचिवालय पहुंचकर प्रदर्शन किया। बेरोजगार युवा अपनी मांगों को लेकर सचिवालय पहुँचे थे। शिमला सचिवालय के बाहर इकट्ठा हुए सैकड़ों छात्रों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इसके बाद उन्होंने मांग रखी कि जब तक मुख्यमंत्री उनसे मुलाकात नहीं करेंगे तब तक वे यहाँ से नहीं हिलने वाले। छात्र मुख्यमंत्री सुक्खू से भी मिलने पहुँचे। छात्रों ने चयन आयोग को दोबारा से बहाल करने की मांग की। सभी अभ्यर्थियों ने मांग की कि सरकार भर्तियों का कैलेंडर निकाले जिसमें नौकरी संबंधी जानकारियाँ मिल सकें, ताकि छात्रों का समय बर्बाद न हो। युवाओं का कहना था कि नौकरी न मिलने से वह डिप्रेशन में जा रहे हैं, सालों से भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं। ऐसे में अगर सरकार नई भर्तियाँ नहीं निकालेगी तो वे कहाँ जाएँगे। नाराज बेरोजगारों ने कहा कि वे 2019 से नौकरी मिलने का वेट कर रहे हैं, अब तो उम्र भी निकली जा रही है। अभ्यर्थियों का कहना कि जल्द सरकार को स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की बहाली करनी चाहिए।